Hello students, good morning. आज अपन नया जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो है राष्ट्रीय आय, National Income, शॉर्ट में इसको एन आई से प्रेजेंट करते हैं। अब वैसे तो देखें तो राष्ट्रीय आय है, ये जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए, केवल ट्वेल्थ के लिए नहीं, आगे भी काम आएगा। राष्ट्रीय आय का ज्ञान होना हर एक स्टूडेंट को, हर एक पढ़ने वाले विद्यार्थी को, सामान्यतः कॉमर्स के विद्यार्थी को राष्ट्रीय आय का ज्ञान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। राष्ट्रीय आय के जो डेटा है वो प्रकाशित होते रहते हैं और अगर राष्ट्रीय आय ये टॉपिक समझ लिया तो कंपटीशन वगैरह में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो पा-, हो पाएगी। ये कंसेप्ट है वो रटने वाला नहीं है, समझने वाला है। सो इसको थोड़ा ध्यान से अब देखिए। तो सबसे पहले तो आप देखो राष्ट्रीय आय होती क्या है, National Income होती क्या है। सामान्यतः अपन इसका मतलब निकालते हैं एक देश की एक वर्ष की आय। सामान्यतः मतलब क्या है, एक देश की एक वर्ष की आय। क्वेश्चन उठता है कि आय आती कहाँ से है, आय उत्पन्न कहाँ से होती है, कहाँ से आय, कौन सी आय की बात करते हैं अपन, इसकी बात ये हो रही है। तो देखो आय होती कहाँ से है, कहाँ से क्या उत्पन्न होती है, ये देखिए कि एक देश के समस्त नागरिक, समस्त नागरिक वो एक वर्ष तक मतलब वैसे लगातार अपनी लाइफ में अपनी जीविका के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए चलाने के लिए काम करते रहते हैं, उत्पादन कार्य करते रहते हैं। ठीक है, हर एक व्यक्ति मतलब हर व्यक्ति जो काम कर रहा है वो किसी न किसी उत्पादन कार्य में जुड़ा हुआ है, चाहे वो उत्पादन कार्य वस्तु का हो चाहे सेवा का हो। जैसे कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो मोस्ट ऑफ वो उत्पादन कार्य में जुड़े हुए हैं। किस उत्पादन कार्य में? सेवा के उत्पादन कार्य में। कई फैक्ट्रियाँ हैं वो वस्तुओं का उत्पादन कर रही हैं। तो एक टैक्सी चलाने वाला है वो भी उत्पादन कर रहा है, किसका? सेवा का उत्पादन कर रहा है। तो हर एक आदमी उत्पादन कर रहा है। अब इस, इस कंसेप्ट को समझने से पहले मैं आपको एक थोड़ा सा चीज़ बता रहा हूँ, वो समझिएगा, प्रैक्टिकली बता रहा हूँ। माना कि एक ऐसी जगह है जहाँ पर सौ व्यक्ति काम कर, सौ व्यक्ति रहते हैं। एक ऐसा देश है जिसमें सौ व्यक्ति रहते हैं, जहाँ ध्यान से समझना, एक ऐसा देश है जिसमें सौ व्यक्ति रहते हैं। एक व्यक्ति है उसके पास, इस सौ में से एक व्यक्ति उसके पास, उसने फैक्ट्री लगा रखी है, उसने एक फैक्ट्री लगा रखी है, ठीक है। और बाकी 99, एक ये जो है वो, वो भी और बाकी निन्यानवे हैं वो भी सारे मिलकर उस फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, सब मिलकर के उस फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, ठीक है। ये जो फैक्ट्री है वो एक साल में ये समझिएगा, पचास करोड़ रुपए का उत्पादन करती है। जो फैक्ट्री है वो जो उत्पादन कर रही है, क्या कर रही है? उत्पादन। उस उत्पादन की कीमत कितनी है? पचास करोड़ रुपये है। एक साल में जो उत्पादन कर रही है उसकी कितनी कीमत है? पचास करोड़ रुपये। ठीक है, ये एक देश है जिसका दूसरे देशों से बाहर से कोई लेन देन नहीं होता है। इसमें सौ व्यक्ति हैं और सौ व्यक्ति सब एक फैक्ट्री में काम करते हैं। उस फैक्ट्री में जो माल बनता है उस माल की जो वैल्यू है वो है पचास करोड़ रुपये। समझ रहे हो मेरी बात को आप? ठीक है, अब पचास करोड़ रुपये का उत्पादन है तो आप मुझे बताओ, ये एक साल का है उत्पादन, आप मुझे ये बताओ कि ये जो लोग हैं, कौन? सौ व्यक्ति, इनकी सब की इनकम कितनी होगी एक साल की? कितनी, मतलब ये कितने रुपये प्राप्त करेंगे सब एक साल के? जो पचास करोड़ रुपए का माल बना है वही पचास करोड़ रुपये ये इन सौ व्यक्तियों में बंट जाएँगे। वो ही पचास करोड़ इन लोगों में सौ जो है इनमें बंट जाएँगे। यानी इनमें मालिक को भी शामिल कर रखा है, उसकी कमाई भी आ जाएगी और बाकी जो 99 काम करने वाले हैं उनकी कमाई भी शामिल हो जाएगी। और सब की मिलाकर जोड़ेंगे तो कितनी होगी? पचास करोड़ रुपये। तो आय, जो आय है वो कितनी हुई? पचास करोड़ रुपये। अब आय होती कितनी है? जितने रुपये का उत्पादन होता है उतने ही रुपये की आय होती है। इसलिए राष्ट्रीय आय या राष्ट्रीय उत्पादन एक ही चीज़ है, मुद्रा में काउंट करते हैं इसको। ठीक है, तो जितने रुपये का एक साल में एक देश में उत्पादन होता है उतने ही रुपये की सब लोगों की आय होती है, ये ध्यान रखें। तो इस राष्ट्रीय आय को गणना करने के दो तर, तीन तरीके हैं। या तो इस उत्पादन को जोड़ दो कि एक साल में एक देश में सभी वस्तुओं और सेवाओं का कुल कितना उत्पादन होता है, कितने रुपए का उत्पादन होता है, या तो उत्पादन को जोड़ दो, या सभी जो लोग हैं वहाँ काम करने वाली सबकी आय जोड़ दो। उत्पादन जोड़ेंगे तो जितना उत्पादन आएगा उतनी ही सभी लोगों की आएगी, आय आएगी। ठीक है, तीसरा तरीका क्या है कि या अब यहाँ इसी कंसेप्ट को समझिएगा पहले कि फैक्ट्री में उत्पादन हुआ पचास करोड़ का, तो जो सौ लोग हैं सबकी आय मिलाकर कितनी होगी? पचास करोड़ रुपए होगी। ठीक है, अब ये जो सौ लोग हैं वो एक साल में खर्च कितना करेंगे, खर्च कितना करेंगे, वो इनका जो खर्चा है यानी व्यय है वो भी होगा पचास करोड़ रुपये।
खर्चा कितना होगा? पचास करोड़ रुपये, क्योंकि व्यय उतना ही होता है जितनी आय होती है। ठीक है, पचास करोड़ रुपये व्यय कैसे होगा? आप सोचोगे कि सर मतलब जितनी आय होती है ज़रूरी तो नहीं कि वो सारी खर्च करें, क्योंकि अपन तो अपने कंट्री के संदर्भ में कंट्री के अकॉर्डिंग सोचते हैं कि अपन सारे पैसे खर्च नहीं करते, कुछ पैसे बचाते हैं, सेविंग करते हैं। परंतु ये जो कंसेप्ट है वो एक विकसित अर्थव्यवस्था के हिसाब से है। इसमें क्या होता है कि जो हाँ हर विकसित देश है उसमें भी लोग बचत करते हैं, ऐसी बात नहीं है बचत नहीं करते हैं, सेविंग करते हैं, परंतु ये सेविंग जाती कहाँ पर है? तो ये सेविंग क्या होती है? बैंक में। विकसित देश वो होते हैं जहाँ पर लोग अपने पास पैसा खुद के पास कैश में कम रखते हैं या न के बराबर रखते हैं, कैश विहीन लेन देन, नगद विहीन लेन देन रहता है, तो बैंकों के थ्रू ट्रांसफ़र होता है, मतलब लोगों का पैसा कहाँ रहता है? बैंकों में रहता है। और इसका मतलब लोगों की बचतें कहाँ पर रहेंगी? जैसे लोगों की इनकम हुई पचास करोड़, सोचो कि लोगों ने पचास करोड़ में से तीस करोड़ रुपए तो अपनी ज़रूरतों पर खर्च कर लिए, उपभोग कर लिए। कितने रुपए? तीस करोड़ रुपए। कितने बच गए? बीस करोड़। ये बीस करोड़ है बचत। कहाँ पर है बचत? है बैंकों में। बैंकों से ए, मतलब जो दूसरे लोग इन्वेस्टर, निवेशकर्ता, बिजनेस करने वाले व्यक्ति हैं, वो बीस करोड़ रुपए लोन लेते हैं और बिजनेस में लगा देते हैं। तो ये भी खर्चा हो गया ना, ये भी तो खर्चा हो गया। लोगों ने तीस करोड़ जो खर्च किए थे वो तो अपनी ज़रूरतों पर खर्च किए थे, ये तो था उपभोग व्यय। और जो दूसरे व्यक्ति हैं जो बिजनेस में बीस करोड़ रुपए लगाए हैं वो है निवेश व्यय। कौन सा व्यय होगा? निवेश व्यय। तो अगर सारा व्यय जोड़ें एक देश का तो वो कितना होगा? पचास करोड़ रुपए होगा। तो राष्ट्रीय आय को मापने का तीन तरीके होती हैं, या तो सबकी आय जोड़ दो, या एक देश में जो उत्पादन हुआ है, एक देश के नागरिकों ने जो उत्पादन किया है उस उत्पादन को जोड़ दो, या एक देश के नागरिक जो व्यय करते हैं उस सारे व्यय को जोड़ लीजिए। तीन तरीके हैं। तो राष्ट्रीय आय जो कंसेप्ट क्या है, अब इसकी परिभाषा क्या बोलेंगे? सामान्यतः नॉर्मल भाषा में अपन बोल सकते हैं कि एक देश के नागरिकों द्वारा एक वर्ष की अर्जित आयु का योग, एक देश के समस्त नागरिकों की एक वर्ष की अर्जित आयु का योग क्या कहलाएगा? राष्ट्रीय आय कहलाता है। तो समस्त नागरिकों की अर्जित, अर्जित का मतलब क्या होता है? जो उत्पादन कार्य करके, जो काम करके कमाई गई है वो अर्जित होती है। इसमें कोई गलत तरीके से जो आय कमाई जाती है, चोरी डकैती या सट्टे वगैरह से आय जो कमाई जाती है उसको शामिल नहीं करते हैं। जो काम करके कमाई जाती है उसी आय को शामिल करते हैं, क्योंकि यहाँ पर राष्ट्रीय आय का मतलब होता है उत्पादन की वैल्यू, और उत्पादन कार्य जो आर्थिक क्रिया करके जो आय कमाते हैं वो अर्जित आय होती है। तो एक देश के समस्त नागरिक, अब ध्यान रखें कि जैसे अपने देश में यदि विदेशी व्यक्ति काम कर रहे हैं और वो पैसे कमा रहे हैं तो वो अपने देश के नागरिकों की अर्जित आय नहीं होगी, चाहे वो लोग दूसरे देश के हैं अपने देश में ही काम क्यों नहीं कर रहे हैं, और अपने देश के नागरिक चाहे वो विदेशों में क्यों नहीं रह रहे हो, वो जो पैसे इनकम कमा रहे हैं वो अपने देश की राष्ट्रीय आय में शामिल होगी। तो एक देश के समस्त नागरिकों की एक वर्ष की अर्जित आय क्या होती है? राष्ट्रीय आय होती है। सामान्य तरीके से ये जो परिभाषा सामान्य तरीके से इसे बोलते हैं। बाकी इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में जो व्यवस्थित परिभाषा है वो मैं आपको नोट करवाने वाला हूँ। वो पहली बात तो समझ लीजिएगा। तो राष्ट्रीय आय राष्ट्रीय आय या राष्ट्रीय उत्पादन या राष्ट्रीय व्यय, ये सारे कंसेप्ट एक ही होते हैं। राष्ट्रीय उत्पादन, राष्ट्रीय आय या राष्ट्रीय व्यय, सबको मुद्रा में काउंट करते हैं, सारे कंसेप्ट एक ही होते हैं। ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखें। अब <clears throat> राष्ट्रीय आय की जो परिभाषाएँ हैं वो किस किस ने दी हैं, इसके आधार पर मतलब जो परिभाषा है वो तीन बेस पर दी गई हैं। पहले तो राष्ट्रीय की जो परिभाषा है उनको दो भागों में बांटते हैं, प्राचीन परिभाषाएँ और आधुनिक परिभाषाएँ। प्राचीन परिभाषाएँ तीन बेस पर दी गई हैं, उत्पादन के आधार पर, मुद्रा के आधार पर, उपभोग के आधार पर। उत्पादन के आधार पर क्या मतलब क्या होता है कि एक देश में जो भी उत्पादन होता है एक वर्ष में सारे उत्पादन को जोड़ दिया जाए, ये परिभाषा दी थी मार्शल ने। उत्पादन को जोड़ेंगे कैसे? मुद्रा के माध्यम से। भाई कितने रुपए का उत्पादन हुआ है, ऐसे उत्पादन को जोड़ देते हैं। मुद्रा के आधार पर ये जो परिभाषा दी गई है वो है पीगू की। किसने दी थी? पीगू। इन्होंने बोला था कि एक देश में एक वर्ष में जितने भी मौद्रिक लेन देन होते हैं, मुद्रा के माध्यम से जो लेन देन होते हैं उनको जोड़ दिया जाए तो ये राष्ट्रीय आय होगा। उपभोग के आधार पर दी गई है फीसर द्वारा। फीसर ने कहा था कि एक देश में जो एक समस्त नागरिक हैं वो जो व्यय करते हैं, उपभोग करते हैं, उस उपभोग को जोड़ दिया जाए। और राष्ट्रीय आय की जो आधुनिक परिभाषा है वो दी गई है साइमन कुजनेट्स द्वारा। इन्होंने राष्ट्रीय आय की आधुनिक परिभाषा दी थी। तो ये राष्ट्रीय आय की जो कंसेप्ट है उनको ये उत्पादन के बेस पर, मुद्रा के बेस पर और उपभोग के बेस पर मार्शल, पिगू और फीसर ने दी थी। और आधुनिक परिभाषा दी थी किसने? साइमन कुजनेट्स ने। अब राष्ट्रीय आय की जो अवधारणाएं हैं, मतलब हर चीज़ की जैसे अवधारणाएं होती अलग अलग होती हैं इकोनॉमिक्स में, जैसे लागत की अवधारणाएं अपने पढ़ी थी हैं, मांग की अवधारणाएं अपने पढ़ी हैं, तो वैसे राष्ट्रीय आय की भी बहुत सारी अवधारणाएं। जैसे यहीं पर आप देख रहे हो राष्ट्रीय आय का मेजरमेंट कैसे करते हैं अपन, आय, उत्पादन और व्यय के थ्रू। आय, उत्पादन और व्यय के थ्रू करते हैं। इनके आधार पर तो राष्ट्रीय आय की विधियाँ, मापने की विधियाँ बनेंगी। सबकी आयों का जोड़ करके आय विधि, सारे उत्पादन का जोड़ करके उत्पादन विधि और सारे व्यय को जोड़ करके व्यय विधि। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ा क्वेश्चन आने वाला है, सो इसमें थोड़ा ध्यान दें कि सारे व्यय को जोड़ करके तो राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं व्यय विधि से। ये विधियाँ डिटेल में समझाऊँगा आपको। सारे उत्पादन को जोड़ करके जो राष्ट्रीय आय गणना करते हैं वो उत्पादन विधि है, और समस्त नागरिकों की आय जोड़ करके जो राष्ट्रीय आय गणना करते हैं वो आय विधि है। ठीक है, अवधारणाएँ कौन कौन सी हैं? अवधारणाएं आपने टेंथ वगैरह में पढ़ा होगा, जीडीपी, जीएनपी वगैरह, ये सब कौन सी हैं? राष्ट्रीय आय की अवधारणाएं हैं। जीडीपी है, जीएनपी है, एनएनपी है, एनडीपी है, पीआई है, ये बहुत सारी जो अवधारणाएं हैं जिसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अपन देखते हैं ये जो अवधारणाएं उनमें सबसे पहले अपन देखते हैं जीडीपी। जीडीपी का मतलब होता है gross domestic production. Gross domestic production, gross का मतलब होता है सकल, डोमेस्टिक का मतलब होता है घरेलू, प्रोडक्शन का मतलब होता है उत्पादन। सकल घरेलू उत्पादन, सकल का मतलब कुल, घरेलू मतलब अपने देश की सीमाओं के अंदर अंदर। तो नाम से समझ गए होंगे कि एक देश की भौगोलिक सीमाओं के अंदर एक वर्ष में सभी वस्तुओं और सेवाओं का जो उत्पादन होता है उसका मौद्रिक योग क्या कहलाएगा? जीडीपी। मौद्रिक योग मतलब मुद्रा के माध्यम से योग करते हैं अपने उत्पादन का, कि कितने रुपए की वस्तुएँ बनी, कितने रुपए की सेवाएँ बनी। तो इसका काउंट करते हैं किसके माध्यम से? जीडीपी के माध्यम से। एक देश की भौगोलिक सीमाओं के अंदर जो उत्पादन होता है एक वर्ष में वो क्या कहलाएगा? जीडीपी कहलाएगा। अब इस जीडीपी का फॉर्मूला कैसे बनाएँ? जीडीपी तो फॉर्मूला बनाने से पहले आप देखो इस जीडीपी, ये जीडीपी है वो भी दो प्रकार की होती है। एक तो जीडीपी एट मार्केट प्राइस, एक होती है जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट। ये मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट के बारे में अपन पहले पढ़ चुके हैं कि बाजार भाव और साधन लागत। फैक्ट्री से जिस रेट पर माल निकलता है वो है फैक्टर कॉस्ट, लागत के बेस पर निकालती है, और मार्केट में जिस रेट पर मिलता है वो है मार्केट प्राइस। तो एक तो जीडीपी गणना होती है फैक्टर कॉस्ट पर, भाई जितना मतलब खर्चा हुआ माल बनाने पर उसके बेस पर जीडीपी काउंट करते हैं। एक मार्केट में जितने रुपए के हिसाब से माल बिकता है उसके बेस पर जीडीपी गणना कर सकते हैं। फ़र्क किस किस चीज़ का है? इसमें एन आई टी जानते हो एन आई टी क्या होता है? शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, जिसके बारे में अपन पढ़ चुके हैं। आपको बताया होगा कि इससे पहले वाला चैप्टर है, वो समझना बहुत ज़रूरी है, तभी राष्ट्रीय आय समझ में आएगा। इसमें एन आई टी है वो शामिल नहीं होता है, और इसमें एन आई टी है वो शामिल होता है। इसमें प्लस होता है और इसमें माइनस होता है। इसमें शामिल नहीं होता है इसमें होता है। किसमें? मार्केट प्राइस में शामिल होता है। टैक्स, गवर्नमेंट जो टैक्स लगाती है वो बाज़ार के भाव में अपने खरीदते हैं उसमें शामिल होते हैं, और जो फैक्ट्री की कॉस्ट पर अगर माल की गणना करते हैं तो उसमें टैक्स शामिल नहीं होते हैं। तो मार्केट प्राइस पर और फैक्ट्री कॉस्ट पर अगर ये फैक्ट्री कॉस्ट वाले निकालनी है, अगर ये निकाली हुई है और ये निकालनी है तो क्या करेंगे, इसमें से जीडीपी एट मार्केट प्राइस में से जीडीपी एट फैक्ट्री कॉस्ट क्या कर देंगे, लेस कर, sorry GDP at market price price में से एनआईटी नेट इनडायरेक्ट टैक्स क्या कर देंगे, लेस कर देंगे, तो क्या जाएगी फैक्ट्री कॉस्ट। भाई मार्केट में जो जिस रेट पर माल मिल रहा है, अब बाजार भाव पर अगर जो गणना कर रखी है उसमें से टैक्स घटा दो तो क्या जाएगी, फैक्ट्री कॉस्ट पर आ जाएगी। ठीक है, अब जीडीपी की गणना कैसे करते हैं, देखो होती तो है मुद्रा में ही, गणना किसमें होगी, मुद्रा में ही। तो इसका जो फॉर्मूला है इसमें क्या कर रखा है कि जो उत्पादन होता है, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्शन, उत्पादन की वैल्यू निकालने के लिए, क्योंकि उत्पादन उतना ही होगा जितना लोग व्यय कर सकते हैं, उत्पादन उतना ही होता है जित मतलब जो उत्पादन होता है उस पर सभी लोग व्यय करते हैं, तो लोगों के व्यय को जोड़ दिया जाए। उत्पादन कितना होगा, जितने लोगों का व्यय होगा। ध्यान रखें, जितना उत्पादन होगा उतना व्यय होगा, जितने रुपए का उत्पादन होगा उतना व्यय होगा। तो मार्केट प्राइस पर होगा, लोग कितना खर्च करते हैं उसको जोड़ दिया जाए। अब आप बोलोगे कि व्यय की काउंट कैसे करते हैं, तो अपन सीधी सी बात है कि अपन जो भी उत्पादन करते हैं वो सेल करते हैं। आप सोचते हो कि किसान लोग हैं वो उत्पादन सेल नहीं करते, परंतु अगर वो सेल नहीं करते, खुद के पास यूज करते हैं, सोचो कि कोई वो खेती नहीं करते तो उनको उत्पादन खरीदना पड़ता ही नहीं पड़ता, तो उसका भी एक अनुमान लगा लेते हैं कि भाई इतने रुपए का, जैसे सपोज कीजिए कि मैंने गेहूँ बोए खेत में और मैंने पचास क्विंटल गेहूँ बोए, उसमें से तीस क्विंटल बेच दिए और बीस क्विंटल मेरे घर के लिए रख लिए, या फिर चालीस क्विंटल बेच दिए, दस क्विंटल रख लिए, ठीक है, घर के लिए। तो मुझे कितने गेहूँ की ज़रूरत पड़ी है, दस क्विंटल गेहूँ की ज़रूरत पड़ी है जो मेरे पास मैंने रख लिए। अब यदि मैं गेहूँ का उत्पादन नहीं करता तो मैं परचेज करता ही नहीं करता, दस क्विंटल मुझे खरीदने पड़ते जो मैंने अपने लिए रखे हैं। तो यहाँ पर जो खुद के उपभोग के लिए अपन उत्पादन करते हैं, अपने उपभोग के लिए जो उत्पादन रखते हैं उसका एक अनुमान लगाया लिया जाता है, उसकी भी गिनती होती है, उसकी भी गिनती होती है। तो समस्त जो नागरिक हैं वो व्यय करते हैं, उनके व्यय को जोड़ दिया जाए, अनुमानित व्यय को जोड़ दिया जाए, तो जो जीडीपी है मार्केट प्राइस पर वो आ जाएगी। अब व्यय किस किस रूप में होता है, देखो एक तो लोग उपभोग व्यय करते हैं जिसको अपन सी से प्रेजेंट करेंगे, कंजप्शन, क्या बोलेंगे? कंजप्शन, उपभोग व्यय। तो एक तो लोगों का उपभोग व्यय जोड़ा, उपभोग व्यय मतलब अपनी ज़रूरतों पर व्यय। एक सभी लोग जो व्यय करते हैं बिजनेस में, इन्वेस्टमेंट, निवेश व्यय बोलते हैं, आई, आई से प्रेजेंट करेंगे उसको, क्या है? निवेश व्यय। प्लस सरकार के पास पैसा कहाँ से आता है? जनता की कमाई से, जनता उत्पादन करती है उससे पैसा लेती है सरकार। तो सरकार जो व्यय करती है उसको भी जोड़ दिया जाए तो वो होता है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, सरकारी व्यय, ठीक है। C plus I plus G plus एक चीज़ होती है, अपने जो देश है उस पर विदेशी लोग भी व्यय करते हैं। अपने देश में जो उत्पादन हुआ है उसमें उस पर विदेशी लोग भी व्यय करते हैं, उसको अपन बोलते हैं एक्सपोर्ट, निर्यात। निर्यात को economics में एक्स से प्रेजेंट करते हैं, एक्सपोर्ट। उत्पादन तो अपने देश का है, खर्च कौन कर रहे हैं? विदेशी खर्च कर रहे हैं, तो एक्सपोर्ट, ठीक है। ये तो अपने देश का उत्पादन है इसलिए इसको तो प्लस कर लेंगे, परंतु अपने देश के लोग विदेशी माल पर भी व्यय करते हैं। विदेशी माल पर जो व्यय करेंगे वो अपने देश की इनकम में शामिल नहीं होगा। नागरिक अपने देश के हैं परंतु वो विदेशी वस्तुओं पर व्यय करते हैं। विदेशी वस्तुओं पर व्यय कैसे करते हैं कि अपने विदेशों से आयात कर लेते हैं और आयात किए हुए माल पर अपन जो व्यय करते हैं वो अपने देश की इनकम में नहीं होगी, तो उसको क्या करेंगे? लेस करेंगे। उसको आयात को economics में एम से प्रेजेंट करते हैं, किससे? एम से। तो एक्स माइनस एम, इसको अपन बोलते हैं नेट एक्सपोर्ट। नेट एक्सपोर्ट से प्रेजेंट करते हैं, शुद्ध निर्यात, एक्स माइनस एम। तो G D P M P, क्योंकि खर्चे की जो गणना है वो मार्केट प्राइस पर होती है, इसलिए G D P M P का ये फॉर्मूला बन गया है। G D P M P C sir मतलब उपभोग, आई निवेश, जी सरकारी व्यय गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, और एक्स माइनस एम निर्यात माइनस आयात, नेट एक्सपोर्ट, शुद्ध निर्यात बोलते हैं इसको, ठीक है। ये गणना करके जीडीपी एमपी में से यदि एनआईटी लेस कर देंगे तो जीडीपी एफसी आ जाएगी। मुझे पता है कि ये चैप्टर जल्दी से कंसेप्ट आपके क्लियर मतलब क्लियर नहीं होगा, इसलिए आपको क्या करना है कि इसको बहुत केयरफुली, बहुत ध्यान से देखना, बहुत समझना है, हर चीज़ को रिपीट कर करके समझ लेना है। और जब आप इसको स्टडी करो तो आपका माइंड कहीं और डाइवर्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
ठीक है ना। समझ लेना कि अपन ने उत्पादन की गणना करने के लिए व्यय को क्यों जोड़ा, क्योंकि जितना उत्पादन होता है उतना ही व्यय होता है। एक देश में जितना उत्पादन होता है उतना ही व्यय होता है, है ना। अब उत्पादन है जो, इसलिए अपने क्योंकि मुद्रा में काउंट करना है इसलिए अपने सारे व्यय को जोड़ दिया, तो व्यय को जोड़ेंगे तो उत्पादन की गणना अपने आप ही हो जाएगी, ठीक है। और ये जो व्यय है उसको जोड़ दिया, एक देश के एक देश में समस्त नागरिकों द्वारा जो व्यय किया जाता है उसको जोड़ दिया है, ठीक है। जो अपने देश के माल पर व्यय है उसको जोड़ा है, विदेशी माल पर जो व्यय है उसको क्या कर दिया आपने, घटा दिया है। तो इससे जीडीपी मार्केट प्राइस पर आ जाएगी। और इसका जो व्यवस्थित परिभाषा है वो मैं आपको नोट्स के थ्रू बता दूंगा। बाकी सिंपल परिभाषा क्या हो गई कि एक देश की भौगोलिक सीमाओं में एक वर्ष की अवधि में सभी वस्तुओं और सेवाओं का जो उत्पादन होता है उसका मौद्रिक योग क्या कहलाएगा, जीडीपी कहलाएगा, ठीक है। एक चीज़ और बताई थी मैंने आपको, वो ये मैंने बताई थी कि एक तो वर्ड है ग्रोस, एक वर्ड है नेट। इसका मतलब होता है सकल, इसका मतलब होता है शुद्ध या निवल, शुद्ध या निवल, ठीक है, सकल, शुद्ध या निवल। इन दोनों, ये दोनों आएंगे अपने काम में, क्योंकि एक तो जीडीपी आती है, एक एनडीपी भी आती है, जीएनपी आती है, एनएनपी भी आती है। तो शुरुआत में जी का मतलब, शुरुआत में जो जी लगा है, जीडीपी है, जीएनपी है, इसका मतलब होता है ग्रोस। शुरुआत में एन लगा है, एनएनपी है, एनडीपी है, इसका मतलब होता है नेट, नेट मतलब शुद्ध। इन दोनों में फ़र्क किस चीज़ का होता है? इन दोनों में फ़र्क होता है डेप्रिसिएशन का, मूल्य ह्रास का, ठीक है। मूल्य ह्रास क्या होता है, जो इसके बारे में अपन लास्ट वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि मूल्य ह्रास क्या होता है। एक अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में समस्त पूंजीगत जो संपत्तियां उनमें जो घिसावट होती है, मरम्मत होती है, वो जो व्यय होता है डेप्रिसिएशन होता है। अब ये डेप्रिसिएशन एक तरीके से लॉस, हानि होती है, परंतु इसका जो मूल्य होता है वो जीडीपी में तो शामिल होता है, परंतु ग्रोस में तो शामिल होता है, परंतु नेट में शामिल नहीं होता है। तो ग्रोस में तो ये जुड़ा हुआ होता है और नेट में डेप्रिसिएशन जुड़ा हुआ नहीं होता है। यानी यदि आपको ग्रोस से ये नेट निकालना हो तो इस ग्रोस में से क्या लेस कर देंगे, डेप्रिसिएशन लेस कर देंगे। मतलब इन दोनों वर्डों में इसका अंतर है, किसका, डेप्रिसिएशन का। इसमें डेप्रिसिएशन शामिल होता है ग्रोस में और नेट में शामिल नहीं होता है।
ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखें। तो यहाँ पर अपने जीडीपी पड़ी है, ठीक है। अब मार्केट प्राइस पर भी होती है और फैक्टर कॉस्ट पर भी होती है। अब जैसे जीडीपी मार्केट प्राइस पर होती है, मार्केट प्राइस में टैक्स कौन सी, ये जो ये चीज़ एनआईटी, ये मार्केट प्राइस में शामिल होते हैं। और अगर फैक्टर कॉस्ट निकाल रहे हैं, देखो अपने बराबर फैक्टर कॉस्ट निकाली है, तो फैक्टर कॉस्ट निकालेंगे तो मार्केट प्राइस में से ये क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। अब ये जो मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट है वो केवल जीडीपी पर लागू नहीं होती है, ये जीएनपी, एनएनपी, एनडीपी सब पर लागू होती है और सब में सेम चीज़ें होगी। जो मार्केट प्राइस होगी उसमें एनआईटी शामिल होगा, फैक्टर कॉस्ट में शामिल नहीं होगा, ठीक है। सेकंड जो कंसेप्ट है वो है GNP, gross national production. Domestic का मतलब घरेलू, नेशनल का मतलब राष्ट्रीय, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। अब इस घरेलू और राष्ट्रीय में फ़र्क किसका है? जैसे मैंने आपको इससे पहले वाले चैप्टर में अपने पढ़ा था, एक तो घरेलू अवधारणा, एक सामान्य निवासियों की अवधारणा, घरेलू अवधारणा और सामान्य निवासियों की अवधारणा, उनको उनका ही अंतर है। घरेलू वाली अवधारणा, उसमें एक चीज़ पढ़ी थी अपने N F I A, N F I A, ये जो एन एफ आई ए यानी विदेशों से जो अपन आय अर्जित करते हैं, शुद्ध से साधन आय विदेशों वाली, ये आय है वो घरेलू में तो शामिल नहीं होती है और इस राष्ट्रीय में शामिल होती है। मतलब ये तो क्या है, अपने देश की सीमाओं में जो उत्पादन होता है उसको जोड़ते हैं केवल, चाहे वो विदेशी कंपनियां हो चाहे देश की कंपनियां हो, इसमें जीडीपी में। और इसमें क्या होता है कि अपने देश के नागरिक कितना अर्जित करते हैं, अपने देश के नागरिकों द्वारा किया गया उत्पादन, यानी विदेशों, विदेशी जो कंपनियां हैं वो अपने देश में कमाई कर रही हैं तो उसको अपन यहाँ पर वाली इसमें नेशनल में शामिल नहीं करेंगे, और अपने देश के नागरिक विदेशों में कमाई कर रहे हैं उसको अपन इसमें शामिल करेंगे, इसमें जीएनपी में। तो फ़र्क होता है किसका, इसका एन एफ आई ए का। एन एफ आई के बारे में आपको बताया था मैंने, net factor income from abroad, net factor income from abroad, विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय, विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय जीडीपी में शामिल नहीं होती है परंतु जीएनपी में शामिल होती है। बस यही फ़र्क है दोनों में, जीडीपी और जीएनपी में। किसका, एनएफआईए का। यदि इसकी गणना करनी है तो इसमें किसमें, जीडीपी में ये जोड़ दो, क्या एनएफआईए जोड़ दो, तो क्या जाएगी, जीएनपी आ जाएगी। यानी जीएनपी बराबर जीडीपी प्लस एनएफआईए।
GDP plus N F I. बाकी अगर ये मार्केट प्राइस पर है तो ये भी किस पर आएगी? मार्केट प्राइस पर। और अगर ये फैक्टर कॉस्ट पर, जीडीपी फैक्टर कॉस्ट पर है तो जीएनपी भी किस पर आएगी? फैक्टर कॉस्ट पर। दोनों का फॉर्मूले मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट निकालने वाले फॉर्मूले सेम है जो आपको मैंने पहले बताए हैं। ठीक है, आराम से इन कंसेप्ट को समझिएगा, बाकी मैं आपको कंसेप्ट कल बताता हूँ। आज मैं नोट्स इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, आप इसी को समझिएगा।